नमस्कार, जनभावना टाइम्स में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। Punjab में बीती रात जो हुआ वो हर किसी को डरा देने वाली घटना है। तरनतारन में बीती रात एक बजे एक पुलिस थाने पर रॉकेट लॉन्चर से हमला किया गया। गनीमत ये रही कि इस हमले में सभी लोग सुरक्षित हैं, किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ है। तरनतारन जिले के थाना सरहाली पर यह हमला किया गया। शुक्रवार देर रात हुए इस हमले में बिल्डिंग के शीशे टूट गए हैं। रात धमाके की आवाज सुनकर जब तक पुलिस सरहाली थाने से बाहर निकली, हमलावर फरार हो चुका था। थाने में रात के मुंशी, ड्यूटी अफसर और दो कांस्टेबलों के अलावा कोई नहीं था। सांच केंद्र भी बंद पड़ा था, जिसके चलते कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हमला करने वालों की भी अभी पहचान नहीं हो सकी है। घटना के बाद इलाके की पुलिस एक्टिव हो गई है। फॉरेंसिक टीमें जांच के लिए पहुंच गई है। आपको बता दें कि इससे पहले मोहाली के सेक्टर 77 में आरपीजी पर भी अटैक किया गया था। उसके बाद अब ये बड़ा हमला हुआ है। आरपीजी का अटैक काफी शक्तिशाली माना जाता है। इस तरह से हमले से बड़ा खतरा होता है। आतंकियों के मंसूबे पर पानी फिरा जब उनकी तरफ से फेंका गया आरपीजी फटा भी नहीं। आरपीजी के अंदर गिरने से सांच केंद्र के शीशे टूट गए। पुलिस ने आरपीजी को सुरक्षित कब्जे में रखा है और सांच केंद्र को सील कर दिया है। सुरक्षा एजेंसियों ने एक तरफ इसे आतंकी हमला कहा है, वहां दूसरी तरफ पुलिस थाने पर हुए रॉकेट हमले की जिम्मेदारी प्रतिबंधित खालिस्तानी आतंकी संगठन सिख फॉर जस्टिस ने ली है। सिख फॉर जस्टिस के आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू ने एक वॉइस नोट भेजा है, इस हमले की जिम्मेदारी ली है। पन्नू का कहना है कि जालंधर के लतीफपुरा में उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान से आकर बसे परिवारों को Punjab सरकार ने बेघर किया है, ये उसी का बदला है। गुरपतवंत पन्नू ने मुख्यमंत्री भगवंत मान को धमकी दी है। पन्नू का कहना है कि पूर्व मुख्यमंत्री बेअंत सिंह की राह पर चलने वालों को उन्हीं के पास भिजवा दिया जाएगा। अगर हिम्मत है तो आज तरनतारन का पुल लांघ कर दिखाओ। रेफरेंडम के समर्थक इंतजार कर रहे हैं। पन्नू ने चेताया है कि Punjab में घर घर में रॉकेट लॉन्चर और बम पहुंच चुके हैं। यही Punjab को भारत की हुकूमत से आज़ादी दिलाएगी। हालांकि पुलिस और सुरक्षा एजेंसी अभी इस बारे में अधिक जानकारी नहीं दे रही है, लेकिन उनका मानना है कि ये एक आतंकी हमला ही है। आपको बता दें कि सात महीने के बाद एक बार फिर आतंकियों ने Punjab पुलिस को निशाना बनाया है। इससे पहले 6 मई को मोहाली में इंटेलिजेंस विभाग पर आरपीजी का इस्तेमाल करके हमला किया गया था। तब भी दफ्तर बंद थे और कोई हताहत नहीं हुआ था। बाकी खबरों के लिए आप हमारे वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए जनभावना टाइम्स। नमस्कार।